प्यारे देशवासियों को मेरा अभिनंदन। मेरा नाम डॉक्टर पुनीत गोयल है और इस क्लास में मैं आपको बताने वाला हूं एनसीईआरटी की बुक से ईवीएस कैसे तैयार करें, कंटेंट pedagogy के किस तरह के क्वेश्चन बनते हैं। ये पूरा कोर्स मैं आपको अनअकैडमी के प्लस पर कराऊंगा। प्लस कोर्स अगर आपने अभी नहीं लिया तो तुरंत ले लीजिए, मात्र तीन सौ रुपये महीना का पड़ता है। और ए नंबर वाला two Z C A R double E R S मेरा refferal code use कीजिए, टेन परसेंट डिस्काउंट डायरेक्ट और टेन परसेंट कॉइन का मिल जाता है। चलिए शुरू
शुरुआत करते हैं NCERT class third की बुक का। डॉक्टर पुनीत गोयल के नाम से अनअकैडमी पे आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, मुझे फॉलो कर सकते हैं अनअकैडमी पे। यहाँ पे मैं आपको जो क्वेश्चन कराने वाला हूँ वो एनसीईआरटी बुक का एनालिसिस करना सिखाऊंगा। देखो ये एनसीईआरटी की बुक है, डाल डाल पर ताल ताल पर, ये पहला चैप्टर है। इसमें से कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। देखो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो यहाँ से बनते हैं। ये एक जो सिंबल बना होता है ये अध्यापकों के लिए, अभिभावकों के लिए होता है। यहाँ लिखा है बच्चे अपने आसपास के लोगों और चीज़ों को देखकर समझकर बहुत कुछ सीखते हैं। इस अध्याय में कक्षा तीन के बालकों को बाहर की दुनिया का अवलोकन करवाया जाए। अगर एनवायरनमेंट पढ़ाना है, पर्यावरण पढ़ाना है, उन्हें बाहर की दुनिया का अवलोकन कराया जाए, कक्षा में बैठकर केवल पढ़ाना जाए। तो इससे क्वेश्चन क्या बनता है वो मैं आपको यहाँ बताऊंगा। ये देखिए, ये ओरिजिनल क्वेश्चन आया हुआ था। अपनी कक्षा में पचास से अधिक छात्रों के साथ वानी उन्हें किसी ऐसी गतिविधि में जोड़ना चाहती है जिससे सीखने को बढ़ावा देने के लिए अधिकतम संख्या में इंद्रियां शामिल हो। निम्नलिखित में से कौन सा क्रियाकलाप उपरोक्त कार्य के लिए ठीक होगा? उचित एवी साधन के लिए स्मार्ट कक्षा का उपयोग करना होगा, नजदीक के स्थान के लिए क्षेत्र भ्रमण का आयोजन करना होगा। यह सबसे सटीक है, नजदीक के स्थान के लिए क्षेत्र भ्रमण का आयोजन करना होगा। दूसरा क्वेश्चन है, पर्यावरण को बेहतर तरीके से कब सीखा जा सकता है? अभी मैंने आपको दिखाया था कि वो पूरा का पूरा एक ऑप्शन पूछा गया था, कक्षा के बाहर की दुनिया का अवलोकन करा के। ये बात बिल्कुल सही है, कक्षा के बाहर की दुनिया का अवलोकन करा के, फील्ड टूर करा के, ये भी बिल्कुल सही है। बाहरी जीवन का अवलोकन करा के, ये भी सही है। तो इसका आंसर होगा उपरोक्त सभी। एक एक क्वेश्चन जो एनसीईआरटी बुक से बनता है वो सारे मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। बुगला, बगुला एक बैठा होता है भैंस के ऊपर और भैंस इसे बैठने देती है। मक्खी मच्छर बैठ जाता है तो उसे उड़ाती है, लेकिन बगले को कभी नहीं उड़ाती। ऐसा क्यों होता है? यह सहजीवी के कारण। सहउपकारी और सहजीवी हैं, एक दूसरे का यह हेल्प करते हैं। अब बगुला क्या है, इसकी चीची चींटियों को खाता है, जो चीचड़ी होती है जो भैंस को लगी होती है उनको खा जाता है। तो भैंस को फायदा हो रहा है, चीचड़ियों से छुटकारा मिल रहा है, और बगले को फायदा हो रहा है कि वो अपना भोजन ले पा रहा है। तो ये एक दूसरे के सहजीवी हो गए।
एक दूसरे को लाभ पहुंचा रहे हैं। तीसरी कक्षा की ईवीएस की पुस्तिका में सभी बच्चों के लिए जानवर शब्द का प्रयोग किया गया है, ये किस लिए किया गया है? देखिए यहाँ पे ये लिखा है जानवर शब्द का प्रयोग क्या किया गया है, ये लिखा है जानवरों के रंग, रूप, चाल, आवाज आदि की नकल करना बच्चों को बहुत भाता है। जानवरों की विविधता देखकर अलग-अलग समूह में बच्चे वर्गीकरण की शुरुआत कर पाते हैं। और ईवीएस में कीड़ों के लिए, पक्षियों के लिए, स्तनधारियों के लिए, इन तीनों के लिए दिया हुआ है। तो इसका आंसर सही होगा कि जानवर शब्द का मतलब क्या समझते हैं, क्योंकि बहुत सी चीजें बच्चों को जानवर के बारे में नहीं पता होती। ये देखो यहाँ लिखा है, किताब में जानवर शब्द का इस्तेमाल सभी तरह के जानवरों, कीड़े, पक्षी, स्तनधारियों के लिए किया गया है। तो बस इतना ही आंसर हम देंगे, जितना ईवीएस में उसी को आंसर हम मानेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्या क्वेश्चन बनता है। इससे क्वेश्चन बनता है जो ये मैंने अभी आपको यहाँ पे पढ़ाया है कि उन्हें रंग, रूप, चाल, आवाज आदि की नकल करना भाता है। तीसरी कक्षा के बच्चों को जानवरों के वर्गीकरण की शुरुआत कैसे करते हैं? रंग से, रूप से, चाल से, आवाज आदि की नकल करके वो इसकी शुरुआत करते हैं। ठीक है, और ये यहाँ पे ऑल ऑफ द अबव, इसका सही आंसर होगा ऑल ऑफ द अबव. तीसरी कक्षा के बच्चे जानवरों के वर्गीकरण की शुरुआत ऑल ऑफ द अबव करते हैं। और ये है कुछ जानवरों के अगर बाल हटा दिए जाए, ध्यान रखिएगा बालों के कारण ही उनकी स्किन पर पैटर्न बने होते हैं। केवल जो धारी हैं चीता, टाइगर के स्किन पर वो फर से नहीं होते, ये पैटर्न उनकी स्किन के अंदर ही होता है। बाकी सब जानवरों का पैटर्न बालों के कारण होता है, ये बात आपको पता होना चाहिए। पशुओं की त्वचा पर जो विविध पैटर्न डिजाइन होते हैं वो किस कारण होते हैं, अभी मैंने आपको बताया, वो उनकी त्वचा पर बालों के कारण होते हैं। तो इसका आंसर आप थर्ड लगाओ। यहाँ पे एक क्वेश्चन और दिया हुआ है, एक शिक्षक अपने शिक्षार्थियों को विभिन्न पशुओं के चित्र देता है, उन पशुओं पर रंग भरने को कहता है जो हमारे घरों में नहीं रहते। इस क्रियाकलाप से बच्चों को क्या फायदा होगा? सृजनात्मकता का विकास होगा, बिल्कुल सही। अवलोकन का विकास होगा, यह भी सही, क्योंकि अगर अवलोकन नहीं करेंगे तो रंग कैसे भरेंगे। वर्गीकरण कौशल का विकास होगा, यह भी सही। डाटा संग्रह करने का विकास होगा, यह गलत है। तो ए बी सी इसका सही आंसर हो जाएगा सेकंड वाला, ए बी सी। और यह क्रॉस वर्ड पजल, इसे क्रॉस वर्ड पजल बोलते हैं। और इस पजल में जो है पंचतंत्र की कहानियां दी हुई हैं। खरगोश और कछुए की जो पंचतंत्र की कहानी है वो भी इसी से ली गई। कछुआ और खरगोश की कहानी पंचतंत्र पुस्तक से ली गई। पंचतंत्र पुस्तक को लिखा था पंडित विष्णु शर्मा ने। यहाँ आपसे एक क्वेश्चन मैं करता हूं, देखते हैं आप में से कौन बताएगा। आप बताएं, हितोपदेश एक बच्चों की पुस्तक और है, हितोपदेश, ये पुस्तक किसने लिखी है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख के हमें बताइएगा। देखते हैं आप में से कितने बच्चे इसका आंसर सही जानते हैं।
बच्चों को सर्जनात्मक गतिविधियां जैसे अलग अलग कलर भरना और अधूरे रंग का करना या उंगलियों पे कलर लगा के पेंटिंग बनाना, ये कहा जाता है। इससे सर्जनात्मकता का विकास होता है। और बच्चों को कहा जाता है मन में चित्र बनाए, मन में क्रिएटिविटी बनती है। तो चित्रकला में किस तरह की गतिविधि का विकास होता है? रंगों की पहचान, सर्जनात्मकता का, शारीरिक विकास का उपरोक्त सभी सही है। क्रिएटिविटी बढ़ती है। अगर बच्चे चित्रकला में से उनके मन में सर्जनात्मकता बढ़ेगी, क्रिएटिविटी बढ़ेगी। फिर अगला क्वेश्चन है, ये देखिए यहाँ पे एक फोल्ड करके पेपर दिया, उस पर अलग अलग, एक बच्चों को कहा सिर बनाओ तो उसने हाथी का बनाया, एक को का धड़ बनाओ तो उसने बत्तख बना दी, एक को का पैर बनाओ, मोड़ के दे दिया था ये, तो उसने ऊंट के पैर बना दिए। बच्चों को प्रोत्साहित करें, वे जानवरों को ध्यान से देखें और अपने मन में चित्र बनाएं। समूह में चित्र बनाने से बच्चों को सहायता की आवश्यकता हो सकती है। क्वेश्चन बनता है जानवरों के बारे में बेहतर तरीके से जान लेना या फिर वर्गीकरण कैसे सीखा जा सकता है। मन में चित्र बनाकर, ड्राइंग इन माइंड, मन में चित्र बनाकर वो बेहतर तरीके से वर्गीकरण सीख पाते हैं बच्चे। अगला क्वेश्चन जो यहाँ बनता है, यह गतिविधि चीजों को क्रम अनुसार लगाने में काम आती है। ये क्या है? जिगसा। जिगसा एक पजल होती है जिसमें आड़े टेढ़े टुकड़े होते हैं। देखो जिगसा होता क्या है मैं आपको दिखाऊं। देखो जैसे ये फोटो है, इस फोटो पे ये आड़े टेढ़े टुकड़े लगा के इसके कई सारे टुकड़े कर दिए। ये टुकड़े इस तरह दिए जाते हैं ताकि सीधे सीधे क्यों नहीं काटे, ये सीधे सीधे नहीं काटे ताकि बच्चे आसानी से इसे हल ना कर पाए, उसमें दिमाग लगाने की जरूरत हो। इसी को हम जिगसा कहते हैं, जिगसा पजल इसे बोला जाता है। ठीक है, जिगसा इसको कहा जाता है। तो जिगसा में क्या होता है, यह गतिविधि चीजों को क्रम अनुसार लगाने का शुरुआती कदम है। चीजों को क्रम में व्यवस्थित करना बच्चों को आता है। क्रम में लगाना बच्चों के अपने अनुभव पर भी निर्भर करता है। चूहा चिड़िया से छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है। और जानवरों के प्रति संवेदनशीलता से जुड़ी बातों पर चर्चा करानी चाहिए कि जानवर कैसा महसूस करते होंगे, क्या अच्छा लगता होगा। देखो यहाँ जो चिड़िया है ये हमें बड़ी लग रही है, पेड़ छोटा लग रहा है। अगर हम देखें तो जो चीज़ पास है वो बड़ी, जो दूर है वो छोटी लगती है, ये तो हमें पता ही है, इंडिविजुअल है। तो जिगसा के बारे में ये पॉइंट है। ये देखो यहाँ पे एक और लिखा है, जिगसा ऐसा बनाया जाए कि उसमें कुछ चुनौती हो, सीधे सीधे टुकड़े ना हो जो आसानी से जोड़े जा सकें। बच्चों को यह गतिविधि करने के मौके दें और वे अपने आप इसको सोल्ड करें, इससे उनकी सर्जनात्मकता का विकास होता है। तो जिगसा क्या है? जिगसा में किसी चित्र के ऐसे टुकड़े होते हैं जिनको मिलाने के लिए बहुत दिमाग लगाना होता है। अब यहाँ पे आपको इन चार में से आंसर बताना है। जिग्सा से क्या फायदा? दिमाग को तेज करता है, ओके। जानवरों के प्रति संवेदनशील बढ़ाता है, ये गलत लग रहा है। चीजों को क्रम में व्यवस्थित रखने की ओर पहला कदम है, ये सबसे ज्यादा सटीक है। ठीक है, सी आंसर होगा कि the first step is to arrange things in order. Jigsaw का काम यही है। अगला देखते हैं, जिग्सा पर विचार करना है। यहाँ दो चीजें दी हैं, एक दिया है इसमें सीधे सीधे टुकड़े बच्चों को मिलाने के लिए दिए जाने चाहिए ताकि वे आसानी से उन्हें जोड़ सकें। जिग्सा ऐसा बनाया जाए जिसमें कुछ चुनौती हो, ये तो बिल्कुल गलत लग रहा है। सीधे टुकड़े दोगे तो वो जिग्सा नहीं रहा। जिग्सा मीन्स होता है टेढ़ा मेढ़ा, टेढ़ा मेढ़ा। तो जिग्सा कैसा बनाया जाना चाहिए? चुनौतीपूर्ण बनाना जाना चाहिए। तो इसका आंसर होगा केवल द्वितीय सही, यानी डी ऑप्शन इसका हो जाएगा। ये सारे मैंने आपको ओरिजिनल क्वेश्चन दिए हैं जो एनसीईआरटी की बुक से बनते हैं, उसी के बुक को आधार मान के मैंने आपको ये क्वेश्चन दिए। और ये ईवीएस का एक पूरा कोर्स मैं आपको दूंगा unacademy plus course पे। unacademy plus course अगर आपने नहीं लिया है तो ले लीजिए। मान लीजिए ये बहत्तर सौ रुपये का कोर्स है, आप मेरा refferal code डालो A to Z C A R double E R S. ये मत कहना कि पहले क्यों नहीं बताया था सर, हम ले लेते। बहत्तर सौ में सात सौ बीस का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, टेन परसेंट डिस्काउंट मिल गया तो लगभग आपके पचपन सौ रुपये हो गए। अब पचपन सौ पे कोइन से भी साढ़े पाँच सौ का डिस्काउंट मिल जाएगा, सॉरी ये पैंसठ सौ रुपये हो गए। कोइंस का डिस्काउंट मिलके ये कोर्स बहत्तर सौ की बजाय मात्र लगभग छः हज़ार का पड़ेगा। और ये दो साल का कोर्स है, टू इयर्स का कोर्स है, तो जो केवल ढाई सौ रुपये महीना पड़ता है। आपने देखा होगा कहीं कहीं बार हम क्या करते हैं, दो महीने का तीन महीने का कोर्स ले लिया, लेकिन बाद में पछताते हैं यार पहले ही ले लेते। तीन महीने का लोगे तो तीन हज़ार रुपये का पड़ता है तीन महीने का, है ना। और अगर आप इसे चौबीस महीने का लेते हैं तो वो मात्र छः हज़ार का पड़ता है। तो इस इकोनॉमी को भी तो देखा करो, क्योंकि ये कोर्स कहीं भी काम आ सकता है। आपके घर में कोई और तैयारी कर रहा है, मान लिया आपका सिलेक्शन जल्दी भी हो जाता है, कई बार बच्चे कहते हैं जी हमारा तो सिलेक्शन जल्दी हो गया, तब भी ये कोर्स तो काम आएगा ही ना। और इसमें K V S, N V S, D S S B, super TET, मान लिया आपने कर लिया यूपी टेट क्वालिफाई, तो सुपर टेट के लिए क्या करोगे, फिर लोगे, तो एक ही बार कोर्स लेके डाल लो ताकि आप अच्छी तरह से इसको कर पाए। ठीक है, चुनौतीपूर्ण सीधे सीधे टुकड़े में हो जिसे आसानी से जोड़ा जा सके, चुनौतीपूर्ण हो सीधे टुकड़े में हो आसानी से जोड़ा जा सके, ये सही है। शिक्षा में कोई ऑब्जेक्ट वस्तु का छोटा, ये जिग्सा का ऑब्जेक्टिव नहीं है।
पौधों की परी, अगला चैप्टर है पौधों की परी। पौधों की परी में एक मैडम बच्चों को लेके जाती हैं, कहती हैं मैं पौधों की परी बनती हूँ और जिस जिस पार्ट को मैं कहूँगी उस उसको छू के देखना। ये देखिए पूरा एनसीईआरटी की ओरिजिनल बुक का एनालिसिस मैं कराता हूँ। तुरंत मेरे साथ अनअकैडमी पर जुड़ जाइए, आपको एक एक क्वेश्चन बिल्कुल मैं अच्छी तरह से क्लियर करा दूंगा। ये यहाँ पे देखो, यहाँ लिखा है ये, मैंने आपको बताया हमेशा ये हमारे लिए अध्यापकों के लिए, अभिभावकों के लिए इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ लिखा है बच्चों को इस बारे में बातचीत की जा सकती है कि उनके यहाँ छुपन छुपाई अंताक्षरी को किस नाम से पुकारा जाता है। इसका मतलब क्या हुआ, टीचर जो है भाषा का ज्ञान बढ़ा रही है, उनकी भाषा का विकास होगा, अलग-अलग शब्द उन्हें पता लगे। और पौधों की परी कौन होनी चाहिए, हमेशा रोल प्ले होना चाहिए, कभी किसी को कभी किसी को बनाना चाहिए पौधों की परी। बड़ी खूबसूरती के साथ ये कोर्स तैयार किए हैं अनअकैडमी पे। जितनी डिटेल आपको मिलेगी सारी चीज आपको यहाँ मिलने वाली है। ये देखो, ये क्वेश्चन है, एक अध्यापिका खेल से संबंधित गतिविधि करा रही है, बच्चों से कह रही है इस खेल को उनके यहाँ क्या कहते हैं, किस नाम से पुकारा जाता है, तो इससे किस क्षेत्र का विकास होगा। मैंने अभी आपको बताया था, इससे भाषा का विकास होगा बच्चों में। ठीक है, देखो सर्जनात्मकता, क्रिएटिविटी और एक संवेदनशीलता, ये शब्द कई बार आए। सर्जनात्मकता जहां पे दिमाग चले, क्रिएटिविटी बढ़े, वहां सर्जनात्मकता का विकास होगा। और संवेदनशीलता, मान लिया पशुओं के प्रति कैसा व्यवहार बच्चों का होना चाहिए, तो वहां पे संवेदनशीलता बढ़ती है। और इस जब बच्चों से पूछ रहे क्या कहते हैं, तो इससे भाषा का विकास होगा। ये मेरा refferal code है, देखिए यहाँ पे A2Z Careers. भैया यूपी टेटो, एमपी टेटो, सी टेटो, हमेशा तैयारी करने के लिए एकमात्र बढ़िया जो प्लेटफॉर्म है वो अनअकैडमी है। हू तुतु का दूसरा नाम क्या है, आपके यहाँ क्या कहते हैं? हू तुतु तुतु गाना सुना होगा, कबड्डी कहते हैं इसको, कबड्डी। आ छू छू, किट किट छू छू, है ना, कई सारे नाम है कबड्डी के। खो खो, पोशंपा भाई पोशंपा, डाकियों ने क्या किया, सौ रुपए की घड़ी चुराई, अब तो जेल में आना पड़ेगा, खेले होंगे ना क्या। अष्टा चंगा पे, महाभारत में ये चौपड़ भी बोलते हैं इसको, अष्टा चंगा पे बोला जाता था। तो इस तरह से आपको अलग अलग, ये देखिए मात्र तीसरी क्लास की बुक में ही इतना वृहद ज्ञान आपको मिलता है, अनलिमिटेड। पौधों की परी कौन होनी चाहिए? हमेशा पौधों की परी बदलते रहना चाहिए, ये लिखा है यहाँ पे। बच्चे ये खेल कूद कर पेड़ पौधों से जाने वाली विविधता को देखकर महसूस करेंगे। अलग अलग बच्चे पौधों की परी बनाने चाहिए। तो यहाँ से पूरी बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है, केवल ये जो हमारे पॉइंट होते हैं इन्हीं से कंटेंट pedagogy, एक एक question content pedagogy third class का, फोर्थ क्लास का, एनसीईआरटी का, फिफ्थ का, सिक्स्थ का मैं आपको देने वाला हूं, यहाँ पे जल्दी से मिल जाएगा। और मुझे फॉलो कर लीजिए डॉक्टर पुनीत गोयल के नाम से। हैट डेडिकेट कर सकते हैं अगर वीडियो अच्छा लगा है। इसके नए पार्ट का इंतजार कीजिए और इसे लॉगिन कर लीजिए।
और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मेरा यूट्यूब चैनल है A2Z Careers, तो इस मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर फॉलो कर लें। इसमें मैंने आजकल आपके लिए एक नई चीज़ लाया हूं मैं, फैक्ट। तेईस फैक्ट मैं आपको दे चुका हूं, तथ्य दे चुका हूं, तेईस तथ्य है जो अलग-अलग तथ्य हैं, ये आपको यहाँ मिलेंगे। नई नई चीज़ें आपको यहाँ सीखने को मिलती हैं। और यहाँ पे देखिए हड़प्पा कालीन इतिहास है या कुछ भी है, प्लेलिस्ट है, इसमें नई नई वीडियो, जीके ट्रिक्स है, दादा साहब फाल्के अवार्ड, एक एक चीज़ आपको यहाँ मिलती है। मेरा चैनल है A2Z Careers GK tricks, इसे सब्सक्राइब करना है और बेल वाला आइकन भी जरूर दबाना है। Thank you very much for the day. और बीच बीच में कॉल आ जाती है, अगर हम काट देते हैं फिर भी लोग रुकते नहीं हैं। चलिए एनीवे मैं कॉल अटेंड कर लूँ और मैं उम्मीद करता हूँ एंजॉय कीजिए। Thank you very much, bye, see you again. और मेरा मोबाइल नंबर यहाँ पे है nine eight three seven two eight two three one eight. कोई भी समस्या होती है तो आप तुरंत मुझसे संपर्क कर सकते हैं इस मोबाइल नंबर पर। Bye, see you again, sayonara. अच्छा, अनअकैडमी पे जो मेरा नया कोर्स आ रहा है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। आप कहेंगे कि बीच बीच में कॉल आ जाती है तो डिस्टर्बेंस हो जाता है। ये देखिए अनअकैडमी पे ये मेरा नया कोर्स आ रहा है, ये है रीट के लिए। और अनअकैडमी ही जल्दी प्लान कर रहा है सुपर टेट जूनियर का नया बैच, एक ज़बरदस्त बैच जिसमें सुपर टेट जूनियर का समसामयिकी घटनाक्रम, सारा का सारा स्टेटिक जीके मैं आपको कराने वाला हूं। तो तुरंत इस बैच से आ जाइए। ये जूनियर सुपर टेट का बैच अनअकैडमी पे आ रहा है जल्द ही, तुरंत आ जाइए। Stay tuned for this batch. अट्ठारह अप्रैल में एग्जाम है, एक एक चीज़ आपको करनी है, तो तुरंत इस बैच के लिए मेरे साथ जुड़िए। See you again, sayonara, bye, will meet tomorrow. और ये रीट का बैच चल चुका है आज से, यानी पाँच मार्च से। इंडिया के टॉप एजुकेटर, एक सब्सक्रिप्शन से इंडिया के सभी टॉप एजुकेटर आपको यहाँ मिलते हैं। Bye, see you again.